भैंकर एलांग जीयो की तरफ से आ गया दुनिया का सबसे सस्ता 5G स्मार्टफोन जी हाँ दोस्तों जीयो फोन 5 सबको मिलेगा यह स्मार्टफोन अगर आप इस स्मार्टफोन को लेना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो के साथ लाश तक बने रहेगा क्योंकि आज के इस वीडियो देखने के बाद आपको मिलेगा एक बहतरीन करव डिस्प्ले स्मार्टफोन जहां पर आपको पीछे के साथ ट्रिपल रियर कैमरा का सेट अफ और सामने की साथ सिंगल पंच होल कैमरा दिया गया है दोस्तों यह स्मार्टफोन जियो के द्वारा लांच किया गया है और इस स्मार्टफोन में सबसे बड़ी खास यह दिये है इस smartphone में आपको बहतरीन डिस्पले और बहतरीन कैमरा दिया गया है पांच color variant में यह smartphone इंडिया में launch किया गया है जो कि वो golden, pink, red, green और sky blue है तो चलिए दोस्तों बताते हैं किस तरीके से आप इस smartphone को बहुत ही कम कीमत में ले सकते हैं यहां तक कि इसके कीमत इतनी कम रखे गया है कि यह बन जाता है दुनिया का सबसे सस्ता 5G smartphone जी हाँ दोस्तों आपको पता होगा कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने चार सहरों में Gio 5G को launch किया है और उसके साथ यह smartphone में बहुत ही चल्दी हर सहरों में मिलना सुरू हो जाएगा तो चलिए दोस्तों बताते हैं किस तरीके से आप इसका registration कर सकते हैं उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को like ने किया तो वीडियो को like किजिए चैनल को subscribe किजिए और इस वीडियो को जारा से जारा share किजिए क्योंकि आप और जैसे आपके दोस्त हैं सभी लोग के पास यह वीडियो पहुंच पाए अब सब लोग जीयो का 5G स्मार्टफोन जल्दी से जल्दी आडर करके अपने घर मंगा पाएं दोस्तो इस स्मार्टफोन में सामने की तरफ आपको 16 मेगा पिक्सल कैमरा और पीछे की साइड आपको 50 मेगा पिक्सल कैमरा देखने को मिल सकता है जिसमें आपको OIS का सपोर्ट दिया गया है दोस्तो OIS का मतलब होता है इमेज आप्टिकल इस्टेविलाइजेशन जिसके जरिए आप एक स्टेबल और सिनेमेटिक वीडियो सूट कर सकते हैं और काफी पेत्रिन फोटो भी कैप्चर कर सकते हैं चाहे हो दिन हो चाहे फिर रात हो सामने के तरफ आपको 16 मेगा पिक्सल का कैमरा दिया गया है और इसके डिस्प्ले 6.5 इंच की दी गई है फुली 5G स्मार्ट फोन पूरी तरीके से आपके लिए तयार है इसमें आपको फेस अनलाग, 18W की फार्स चार्जिंग, 6000 एमेज की बैटरी के साथ साथ कई सारे फीचर दिये गया है तो दोस्तो अगर आप इसी स्मार्ट फोन को लेना चाहते हैं तो अपना नाम हमें कमेंट करके बता दीजिए और यह स्मार्ट फोन अभी तक अफिसली लांच नहीं किया गया है लेकिन पूरी लिक्स निकल कर आ चुकी है जहाँ पर जियो एजियम मिटिंग में भी मुके संभानी जी ने इसी स्मार्ट फोन का जिक्र किया था वहीं पर जियो 5G को लांच करते हुए भी इस स्मार्ट फोन की जिक्र की गई है तो यहाँ तक की पता चलता है कि यह स्मार्ट फोन दिवाली से पहले इंडिया में लांच हो सकती है आप इसका वेट कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना बिलकुल मत भूलिएगा